हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Seema da swad में। तो आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए palak और मटर की मिक्स सब्जी, जो कि बहुत ही मज़ेदार बनती है। इस सब्जी को आपके बच्चे भी बड़े चाव से खाएंगे। आपको हमेशा शिकायत रहती है कि बच्चे हरी सब्जी नहीं खाते, तो इस तरह से आप अगर बनाएंगे तो आपके बच्चे दो रोटी की जगह चार रोटी खाएंगे। तो इस सब्जी को ट्राई करना तो बनता है। तो चलिए ये सब्जी बनाना शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आपको एक बात याद दिला देना चाहती हूँ, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा। Thank you. तो सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ एक गट्टी palak लिया है, इसे दो बार अच्छे से धो लिया है। तो आपको काटने से पहले ही धो लेना है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मिट्टी होती है, काटने के बाद नहीं धोना है। तो मैं इस palak को चाकू से नहीं, इस दराते से काटूंगी, इससे बहुत ही अच्छे से ये कटेगा बारीक। तो चलिए पहले से हम काट लेते हैं। तो palak को हमने यहाँ इस तरह से बारीक काट लिया है। अगर आप इस तरह से बारीक नहीं काट सकते तो कोई बात नहीं, आप चाकू से जिस तरह से काट सकते हैं वैसा काट लें। तो इसे हम साइड में रख देते हैं। और यहाँ हमने लिया है चार चम्मच दही। तो दही में हम डाल रहे हैं red chili powder, धनिया पाउडर और ये एक चम्मच हल्दी। तो इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप दही में मसाले नहीं मिलाना चाहते तो पानी में मिला के इस तरह का घोल तैयार कर सकते हैं। तो इसे अच्छे से हम फेंट लेंगे। इसमें हमने नमक नहीं मिलाया है, बाकी के मसाले हम बाद में मिलाएंगे। तो इसको हमने अच्छे से फेंट लिया है और साइड में रख दिया है। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पे हमने एक कटोरे में थोड़ा सा पानी लिया है। अब कटे हुए palak को इस कटोरे में डाल देंगे। इसे हम हल्का सा बॉईल करेंगे। अगर आपको काट के बॉईल नहीं करना है तो आप साबुत कर सकते हैं, बाद में ग्राइंडर जार में ग्राइंड कर सकते हैं। लेकिन आपको हट के टेस्ट चाहिए तो इस तरह से ही बनाएं, क्योंकि अधिकतर हम palak की सब्जियां ग्राइंड करके ही बनाते हैं। इसमें हमने दो हरी मिर्ची भी डाली है बॉईल होने के लिए, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो दो मिनट हो चुके हैं, इसमें बॉयल आ गया है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इसको गैस से उतार लेते हैं, पानी अलग कर देते हैं। अब गैस पे हमने कढ़ाई रख दी है और ये हमने लिया है साठ एम एल सरसों का oil. आप इसकी जगह जो भी oil खाते हो वो oil ले सकते हैं। तो साठ एम एल में से भी मैंने थोड़ा सा बचा लिया है। तो सब्जी के लिए हमने लगभग पचास एम एल oil यूज किया है। तो इसे गर्म होने देते हैं। इधर oil गर्म हो चुका है तो इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच जीरा। जीरे के साथ ही डालना है धनिया। धनिया को हमने क्रश कर लिया है। क्रश करके डालने से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। साबुत ना डालें, क्रश करके ही डालें। तो इसके साथ ही अब हम डाल रहे हैं एक छोटा चम्मच hing.
जीरा अच्छे से तड़क चुका है तो ये हमने लिए दो मीडियम आकार की बारीक कटी हुई प्याज। प्याज को हम धीमी आंच पर थोड़ी देर सौटे कर लेंगे। प्याज को कुछ सेकंड चलाने के बाद अब हम डाल रहे हैं जिंजर गार्लिक का पेस्ट और इसके साथ ही डाल रहे हैं pasta sauce. अगर है तो ज़रूर डालिए, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा सब्ज़ी में। अगर ये नहीं है तो शेजवान चटनी लीजिए, अगर वो भी नहीं है तो कोई बात नहीं, आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन सब्ज़ी ज़रूर बनानी है। और ये जो हमने मिर्ची दो उबाली थी palak के साथ, उसमें से मैं एक मिर्ची डाल रही हूँ क्योंकि ये सब्ज़ी बच्चों को खानी है। तो इसको भी हम थोड़ा चला लेते हैं। तो यहाँ प्याज को हमने अच्छे से पका लिया है, मसाले ने oil छोड़ दिया है। तो अब हम डाल रहे हैं दो छोटे बारीक कटे हुए टमाटर। टमाटर डाल के आपको इस तरह से थोड़ा चला लेना है। फिर इसके ऊपर से डालना है नमक, जिससे टमाटर जल्दी से पक जाए। तो हमने एक चम्मच नमक और थोड़ा सा हम और डालेंगे। तो नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें, जिस तरह का खाते हो। तो नमक डालने के बाद आप देख सकते हो टमाटर कितनी जल्दी पक चुके हैं और मसाले ने oil भी छोड़ दिया है। और जो मसाले हमने तैयार किए थे दही में मिक्स करके, वो मसाले हम इस स्टेज पे आके डाल देंगे। अब आपको इसे कंटिन्यू चलाते रहना है जब तक ये दही अच्छे से पक ना जाए। वैसे आप सिंपल दही डालेंगे तो फटने का डर रहता है। अगर दही में मसाले मिला के आप डालेंगे तो दही फटेगा नहीं, लेकिन आपको अच्छी तरह पकाने के लिए इसे कंटिन्यू चलाते रहना है जब तक कि मसाला oil ना छोड़ दे। गैस आपको धीमी रखनी है और इसे चलाते रहना है। तो आप देख सकते हैं मसाले ने oil छोड़ दिया है, यानी कि अच्छे से पक चुका है। तो जो उबला हुआ palak था वो हम इसमें डाल देंगे। palak आपको निचोड़ना नहीं है, सिर्फ अलग करना है पानी से। तो हमने इसे निचोड़ा नहीं है, पानी से अलग किया है। आप देख सकते हैं इस palak को डाल के आपको अच्छे से मसाले मिक्स कर देने हैं, चलाते रहना है थोड़ी देर। तो palak को हमने मसाले में अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम डालेंगे ये एक कटोरी मटर। मटर डालने के बाद आपको इसे भी चलाते हुए अच्छे से मसाले में मिक्स कर लेना है, जिससे मसाला, palak और मटर अच्छे से घुल मिल जाएं।
तो हमने यहाँ 20 से 25 सेकंड इनको अच्छे से मिला लिया है। गैस का फ्लेम अभी धीमा ही है। तो इसमें हम ऐड कर रहे हैं आधा गिलास पानी। आप इस सब्ज़ी को थोड़ी तरी वाली रखना चाहते हैं तो आप पानी की मात्रा बढ़ा सकते हैं। तो मैंने केवल आधा गिलास पानी मिलाया है। अब इसे हम तीन से चार मिनट ढककर पकाएँगे। तो सब्ज़ी को हम ढक देते हैं और तीन से चार मिनट का वेट करते हैं। तो सब्ज़ी को पकते हुए चार मिनट कंप्लीट हो चुके हैं। तो अब हम ढक्कन हटा के इसे चेक कर लेते हैं। ये देखिए, एकदम परफेक्ट। ना तो आपको इसमें पानी अलग लग रहा है, ना ही मटर, ना ही पालक। आपस में सारी चीज़ें घुल मिल गई हैं। इसी तरह का सब्ज़ी का टेक्सचर होना चाहिए। एकदम बढ़िया। अब हम इसमें डालेंगे गरम मसाला या kitchen king. तो मैं यहाँ एक चम्मच kitchen king ऐड कर रही हूँ। आप चाहो तो गरम मसाला डाल सकते हो। तो इसको हम थोड़ा स्पैचुला से चला देंगे और अब हम गैस का फ्लेम कर देंगे बंद। ये लीजिए गर्मा गर्म सब्जी। अगर आप इस सब्ज़ी को इस तरह ही खाना चाहते हैं तो इस तरह भी खा सकते हैं। अगर इसका टेस्ट नेक्स्ट लेवल का चाहिए तो आपको थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा। तो इस सब्ज़ी में हम डालेंगे तड़का। तो तड़के के लिए हमने यहाँ लिया है एक चम्मच देसी घी। तड़का हमेशा देसी घी का ही बनाएं, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो घी गर्म हो चुका है तो इसमें हम डाल रहे हैं आधा चम्मच जीरा, थोड़ा सा हींग और दो सूखी लाल मिर्ची। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसमें डालेंगे red chili powder. ये कश्मीरी लाल मिर्ची है, इससे बहुत अच्छा कलर आता है तड़के में। और ये तड़का अब बन के तैयार है। अब इसे हम डालेंगे सब्जी में। तो इस तरह से आप तड़का ज़रूर लगाएँ, इस तड़के से सब्जी का स्वाद दोगुना बढ़ जाएगा। और जो हमने लाल सूखी मिर्ची डाली थी तड़के में, एक को हमने क्रश कर लिया था इस तरह ऊपर डालने के लिए। और गर्मा गर्म पालक मटर की सब्जी तैयार है। तो आप कभी भी इस सब्जी का लुत्फ़ उठा सकते हैं, आपको बहुत ही पसंद आएगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you.